kaisi teri khudgharzi एक पाकिस्तानी टेलीविज़न ड्रामा सीरीज़ है, जिसका निर्माण अब्दुल्ला सेजा ने आई ड्रीम एंटरटेनमेंट के बैनर तले किया है। इसमें नौमान एजाज, Danish Taimoor, अतीका ओधो और Dur-e-Fishan Saleem प्रमुख भूमिकाओं में हैं, जबकि सहायक भूमिकाओं में लैला वस्ती, शाहुद अलवी, हम्माद शोएब और ज़ैनब कय्यूम हैं। श्रृंखला मूल रूप से एआरवाई डिजिटल पर 11 मई 2022 से शुरू हुई थी। Mehak Dur-e-Fishan Saleem अपने पिता Akram Shahood Alvi, अपनी मां नाहिद लैला वस्ती और अपनी छोटी बहन Nida Laiba Khan के साथ एक शांत जीवन व्यतीत करने वाली एक लड़की है। Mehak अपने चचेरे भाई Ahsan Hammad Shoaib के साथ बंद है। हालांकि Ahsan की मां Andaleep Zainab Qayyum Mehak का समर्थन नहीं करती है, जबकि Ahsan के पिता Rehan उसका समर्थन करते हैं। एक दिन Akram देखता है कि एक युवा अमीर आदमी किसी को परेशान कर रहा है और जब वह इस आदमी को बदनाम करने जाता है तो वह आदमी Akram पर एक हथियार तान देता है। यह आदमी Shamsher Danish Taimoor बन जाता है। Mehak और Rehan Akram को गाड़ी में वापस ले जाते हैं, लेकिन Shamsher Mehak को देखता है और जल्दी से उसके लिए भावुक हो जाता है। जब Shamsher को पता चलता है कि Mehak कौन है और वह कहाँ रहती है, तो वह Mehak से शादी करने के लिए कई बुरे तरीके आजमाता है, जिसमें Akram को कुछ समय के लिए बंदी बनाना और Ahsan के साथ अपना रिश्ता तोड़ना भी शामिल है। जब Mehak आखिरकार तैयार हो जाती है और Shamsher से शादी करने के लिए राजी हो जाती है, तो वह अपने प्रियजनों को बताने जाती है। Shamsher के पिता दिलावर नौमन एजाज एक बेहद अमीर आदमी हैं, जो ज्यादातर सरकारी मामलों के प्रभारी हैं और वह Mehak का समर्थन नहीं करते हैं क्योंकि वह उनकी तरह अमीर नहीं है। Shamsher की मां महविश अतीका ओधो और उसका भाई दारा दोनों इस बात से सहमत हैं कि दिलावर के सामने वे बेबस हैं। दारा की पत्नी फरवा आयशा तूर Mehak से नफरत करती है क्योंकि फरवा की बहन सोफिया Shamsher से शादी करना चाहती है। दिलावर तब अपने कर्मचारी शेरू अदनान शाह टीपू को Mehak और Shamsher की शादी की रात को मारने के लिए नियुक्त करता है। Mehak की गाड़ी अंदर फंसी होने पर शेरू जीत जाता है। इससे Shamsher और Mehak का परिवार तबाह हो गया। लेकिन Akram Rehan के घर जाता है और वहां Mehak को जिंदा पाता है। Akram Mehak को सुरक्षित रहने के लिए मुल्तान भेज देता है, हालांकि शेरू उसे देखता है, जिससे उसे गहरा सदमा लगता है। Ahsan Shamsher को गोली मारने के लिए आगे बढ़ता है।
लेकिन शमशेर के स्वस्थ होने के बाद वह मुल्तान जाता है और शेरू से मिलता है। शेरू और शमशेर एक मज़ार में जाते हैं, जहां शमशेर Mehak को जिंदा देखता है। Mehak भाग जाती है, फिर भी शमशेर Mehak को ट्रैक करता है और उसका जोरदार अपहरण कर लेता है। अगर Mehak शमशेर से शादी करने से इनकार करती है तो शमशेर अपने परिवार को बुलाता है और निदा को मारने के लिए कदम उठाता है। Mehak सहमत हो जाती है, इसलिए वह और शमशेर शादी कर लेते हैं और वे एक साथ घर लौटते हैं और Mehak को एक बेला के रूप में फिट देखकर दिलावर हैरान हो जाता है। दिलावर शेरू की तलाश शुरू करता है और जब शेरू मिल जाता है तो वह स्वीकार करता है कि दिलावर ने उसे Mehak को मारने की सलाह दी थी, जिसे शमशेर सुन लेता है। डॉट शमशेर अपने पिता के खिलाफ जाता है और हमेशा के लिए Mehak के साथ अपना घर छोड़ देता है। सभी दिलावर शमशेर के बही खाते और चार्ज कार्ड फ्रीज कर देते हैं, जिससे शमशेर गरीब हो जाता है। तब शमशेर को बिक्री प्रतिनिधि के रूप में एक नया काम मिलता है, जबकि Mehak को एक IT संगठन में नया काम मिलता है। महविश तब मर जाता है और दिलावर शमशेर को एक आखिरी बार उसे देखने की अनुमति नहीं देता है। एहसान तब Mehak से शादी न करके खुद के लिए मेकअप करने के लिए निदा से शादी करने का फैसला करता है। शेरू को दिलावर द्वारा Mehak को मारने के लिए बुलाया जाता है। हालांकि शेरू नहीं करता, क्योंकि उसे पता चलता है कि दिलावर उसे मार डालेगा। शमशेर सुरक्षा के लिए शेरू को एक बंदूक देता है, हालांकि बाद में शमशेर शेरू को मृत पाता है। फिर शमशेर उससे और Mehak से बचने के लिए दिलावर का सामना करता है या पूरी संभावना है कि दिलावर इसके बारे में दो बार सोचेगा। एहसान को उसी स्थान पर काम की एक नई लाइन मिलती है जहां Mehak काम करती है। एहसान और निदा अपने विवाहित जीवन के प्रति कठोर हो जाते हैं, लेकिन बाद में वे एक दूसरे को जीवन साथी के रूप में स्वीकार करते हैं। शमशेर तब Mehak के लिए अच्छा हो जाता है और उसके साथ सुखद व्यवहार करता है, जिससे Mehak शमशेर की तरह बन जाती है। Mehak यह जानने के बाद कि शमशेर कितना बदल गया है और वह वास्तव में उस पर कितना ध्यान केंद्रित करता है, शमशेर के लिए अपने प्यार को स्वीकार करता है।
Mehak के गर्भवती होने का खुलासा हुआ, फिर भी दिलावर Mehak को मारने के लिए किसी और को भर्ती करता है। Shamsher और Mehak के आपातकालीन क्लिनिक से निकलने के बाद Shamsher दूर से किसी को Mehak पर हथियार तानते हुए देखता है। Shamsher Mehak से पहले आता है और उसे पीछे की ओर मौका मिलता है। दारा को इस बारे में पता चलता है और दिलावर को बताता है कि जिन लोगों को उसने भेजा था उन्होंने Mehak को मार डाला और Shamsher को गोली मार दी, अब क्या होगा? यह सोचकर दिलावर घबरा जाता है। अस्पताल में Mehak दिलावर पर चिल्लाती है और फिर जब वह Shamsher से मिलने के लिए अंदर जाती है तो वह Shamsher को बताती है कि वह उससे प्यार करती है, लेकिन तभी Shamsher शांत हो जाता है और Shamsher मर जाता है। दिलावर और Mehak फिर रोने लगते हैं। दिलावर तब विलाप करने लगता है कि उसने अपनी स्वयं की छवि के प्रकाश में क्या किया और उसने अपनी समृद्ध स्थिति नहीं खोई होगी।